Madhya Pradesh में विधानसभा चुनाव जीते चौदह विधायकों को अलग कुछ सालों तक कानूनी दांव पेच में उलझे रहना पड़ेगा। आपको बता दें, विधानसभा चुनाव हारे उम्मीदवार सहित कई लोगों ने प्रदेश के चौदह विधायकों के निर्वाचन को Madhya Pradesh हाई कोर्ट में चुनौती दे दी है। लगभग सभी विधायकों पर अनैतिक तरीके अपनाकर चुनाव जीतने का आरोप इन याचिकाओं में लगाया गया है। दरअसल Madhya Pradesh विधानसभा के लिए 14 नवंबर 2023 को मतदान हुआ था, जिसके नतीजे 3 दिसंबर 2023 को घोषित कर दिए गए थे। नियम के अनुसार चुनाव नतीजे घोषित करने के 45 दिन के भीतर निर्वाचक को चुनौती देने वाली याचिका हाई कोर्ट में दायर की जा सकती है। इस हिसाब से शुक्रवार को विधायकों के लिए निर्वाचन को चुनौती देने का आखिरी दिन था। इन 45 दिन में Madhya Pradesh हाई कोर्ट की जबलपुर स्थित मुख्य पीठ के अलावा इंदौर और ग्वालियर बेंच में कुल 14 विधायकों के खिलाफ 16 याचिका दायर की गई है। धार विधानसभा सीट से निर्वाचित नीना वर्मा ने निर्वाचन को तो लगातार चौथी बार चुनौती दी गई है। एक बार उनकी विधायकी हाई कोर्ट से शून्य भी कर दी गई थी। बता दें कि इंदौर में इंदौर उज्जैन संभाग के तीन विधायकों के खिलाफ चुनाव याचिका दायर की गई है। नीना वर्मा के अलावा नेता प्रतिपक्ष umang singhar, ajay singh rahul, abhya mishra, राजकुमार कहरे, अरुण भीमावद, द्रवेंद्र प्रताप सिंह, चंद्रा सिंह गौर, nagendra singh, भगवान दास सबनानी, प्रदीप लालिया, कंचन तनवे, सीता शरण शर्मा और आरिफ मसूद के निर्वाचन को चुनौती देने वाली कुल 16 चुनाव याचिकाएं दायर हुई हैं। बता दें कि Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव में BJP ने एक सीटों के साथ प्रचंड जीत हासिल की थी। तीन दिसंबर को चुनाव के नतीजे घोषित कर दिए गए। इसके बाद उज्जैन से जीतकर आए BJP विधायक मोहन यादव को मुख्यमंत्री बनाया गया। ऐसे ही तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहें India News पर।